अमेरिकी short seller firm Hindenburg research तो याद ही होगा। अब उसने एक और ऐलान करके हैरान कर दिया है। शनिवार की सुबह एलन मस्क के स्वामित्व वाली एक्स पर पोस्ट करते हुए अमेरिकी कंपनी ने भारतीय कंपनी से जुड़े एक और बड़े खुलासे का संकेत दिया है। अपनी पोस्ट में hindenburg research ने लिखा है कि भारत में जल्द ही कुछ बड़ा होने वाला है। हालांकि किस बारे में और क्या बड़ा होने वाला है, इस बारे में hindenburg ने कोई खुलासा नहीं किया है। कंपनी के इस पोस्ट को लेकर माना जा रहा है कि hindenburg research किसी भारतीय कंपनी के बारे में एक बार फिर बड़ा खुलासा करने वाला है। जनवरी 2023 में hindenburg research ने गौतम अडानी के अडानी समूह पर निशाना साधते हुए एक रिपोर्ट जारी की थी। इस रिपोर्ट ने हड़कंप मचा दिया था, क्योंकि hindenburg ने adani group पर कई गंभीर आरोप लगाए थे। वहीं hindenburg research report के आते ही adani group के सभी शेयरों में तगड़ी गिरावट हुई थी और गौतम अडानी दुनिया के नंबर दो अरबपति बनने के बाद छत्तीसवें नंबर पर खिसक गए थे, क्योंकि इनकी संपत्ति में रिकॉर्ड गिरावट दर्ज की गई थी। छियासी अरब डॉलर घट गई थी वैल्यूएशन। adani group पर 24 जनवरी 2023 को रिपोर्ट आने के बाद सभी शेयरों में भारी गिरावट आई थी, जिसके बाद कंपनी के वैल्यूएशन भी तेजी से गिरे थे। आलम यह रहा कि adani group की वैल्यूएशन कुछ ही दिनों में छियासी अरब डॉलर तक घट गई थी। शेयर प्राइस में इस भारी गिरावट ने बाद में समूह के विदेश में लिस्टेड बॉन्ड की भी भारी बिक्री हुई थी। सेबी ने hindenburg को जारी किया था नोटिस। इस साल जून में hindenburg research ने एक बार फिर चर्चा में आया था, जब उसने खुलासा किया कि पूंजी बाजार नियामक सेबी ने उनके खिलाफ भारतीय नियमों के उल्लंघन का आरोप लगाते हुए एक नोटिस जारी किया था। यह घटनाक्रम एक महत्वपूर्ण मोड़ साबित हुआ, क्योंकि hindenburg research ने पहली बार अपनी रिपोर्ट में कोटक बैंक की स्पष्ट रूप से पहचान की। नतीजतन इस खुलासे के कारण कोटक बैंक के शेयर मूल्य में उल्लेखनीय गिरावट आई, जो शुरुआती कारोबारी सत्र में जून के बाद से अपने सबसे निचले स्तर पर पहुंच गया। hindenburg ने कहा कि भारतीय बाजार नियामक की ओर से 27 जून 2024 को जारी किया गया नोटिस बकवास है। इसे एक पूर्व निर्धारित उद्देश्य को पूरा करने के लिए तैयार किया गया था। उसने कहा कि भारत में सबसे शक्तिशाली व्यक्तियों द्वारा किए गए भ्रष्टाचार और धोखाधड़ी को उजागर करने वालों को चुप कराने और डराने का प्रयास है। सेबी के नोटिस में हुआ था बड़ा खुलासा।
सेबी के नोटिस में खुलासा हुआ कि किंगडन कैपिटल ने कोटक महिंद्रा इन्वेस्टमेंट्स लिमिटेड केएमआईएल में महत्वपूर्ण निवेश किया है। यह पता चला कि किंगडन कैपिटल ने हाल ही में आई एक रिपोर्ट से बाजार में आई अस्थिरता का फायदा उठाया। फर्म ने रिपोर्ट सामने आने से पहले अडानी एंटरप्राइजेज लिमिटेड एईएल में शॉर्ट पोजीशन स्थापित करने के लिए 43 मिलियन डॉलर आवंटित करके एक रणनीतिक कदम उठाया। इसके बाद किंगडन कैपिटल ने इन पोजीशन को सफलतापूर्वक बंद कर दिया, जिससे 22.25 मिलियन डॉलर का लाभ हुआ।